के गाईज वल्कम बेक टो माई यूटूब चैनल दोस्तो आज हम बनाने वाले हैं ओट्स का चीला जो लोग हेल्थ कॉंशियस है और प्लेन ओट्स खागा कर बोर हो गए हैं उनके लिए ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है खाने में बहुत ज़दे यमी होती है तो इसे कैसे बनाना है स्टार्ट करते हैं दोस्तो ओट्स का चीला बनाने के लिए हमें यहाँ पे आधा कप ओट्स ले लेना है आधे कप ओट्स के लिए हमें आधा कप भी पानी ले लेना है इसे अच्छी तरह से मिक्स परें आप देख सकते हैं ओट्स इसमें अच्छी तरह अब हमें इसे ढग कर 15 मिनट के लिए रेस देना है ताकि ओर्स अची तरह से फुल ज़ए दोस्तों 15 मिनट हो गया है इसे उपन करके देख लेते हैं आप देख सकते हैं ये काफी साधा थिक हो गई है ओर्स अची तरह से फूल चुकी है दोस्ताब हमें यहाँ पर कुछ वेजिटेबल एट करने हैं उसके लिए मैंने यहाँ पर बारिकटी हुए मिर्च, तमाटर, प्यास और धनिया लेया है आप अपनी पसंद का कोई भी वेजिटेबल इस पर यूज़ कर सकते हैं जैसे कि कैपसिकम और कैरेट यूज़ कर सकते हैं गूभी उसकर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे अब वो यूज़ कर सकते हैं अब यहाँ मैं थोड़े मसाला एट करने हैं उसके लिए मैं यहाँ पर एक चथाई चमच हल्दी पॉडर ले रही हूं एक चथाई धन्या पॉडर ले एक चथाई लालमेच पॉडर एक सबी कम जीरा पॉडर ले ले स्वादम उसा नमक ले ले यहाँ मैं आद्य चमच करीब यूज़ कर रही हूं दो चमच करीब बेसन ले ले एक चोथाई चमच करीब आमचय पॉडर ले आप इसकी जग़ए नीबु करस का भी यूज़ कर सकते हैं इन सबीका अच्छे तरह स इसे mix कर लें, दोस्तों अब इसमें पानी add करें, हमें इसका घोल बिल्कुल उत्पम जैसा ready करना है, दोस्तों अब देख सकते हैं, इसका घोल बनकर बिल्कुल ready है, इतना ही पतला रखें इसे, दोस्तों मैंने यहां पे एक पैंड चड़ा लिया है, इसे अच्छा तरह से ग इसे better लेना है, इसे डाल लें, और इसे इस तरीके से पैलाएं, थोड़ा better और लें, इसे बिल्कुल low flame में fry होने दें, उपर थो ऐसा oil डाले, corners में भी oil डाले, और इसे बिल्कुल low flame में fry होने दें, दोस्तों आप देख सकते हैं, यह एक तरफ से अच्छी तरह से सिख गई है, इसे पलट लें, बिल्कुल भी हड़वरी ना करें, इसे बिल्कुल low flame में अराम से सिखने दें, इसे इस तरीके से पलट कर देखें, दोस्तों अगर आप इसे क्रिस्पी करना चाहते हैं, तो आप इसमें थोड़ा सा एक मचे करीब चावल का अटा एट करें, दोस्तों यह एक बनकर तयार हो गया है, आप देख सकते हैं, यह बहुत अच्छी तरह से सिख गई है, इसे एक पलेट में ट्रांस्पर कर लें, दोस्तों इसी तरीके स हमें बाकी बैटल का भी चीला बना लेना है, दोस्तों यह ओर्स का चीला बनकर बिल्कुल तयार है, आप देख सकते हैं, इसे बनाना कितना असान था, खाने में यह बहुत ज़दा टेस्टी है, आप इसे लाल चटनी या हरी चटनी या फिर टोमेटो केचप के साथ भी से स और मेरी इस रेसिपी को लाइक और शेयर करना ना भूलेगा हूं